Hello friends, welcome to EduTap. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाई। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर सैटरडे को हम आपके लिए एक स्पेशल सेशन लेकर के आते हैं जिसमें एक पजल डिस्कस की जाती है। तो पजल का आज डे टू है बच्चे, और ये वो पजल होती है जो आपके आरबीआई सेबी NABARD 2020 21 के एग्जाम में या तो पूछी जा चुकी है या फिर पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो चलिए फिर आज की पजल देखते हैं। दोस्तों सेशन पर जाने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारा EduTap का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन जो है हमारी वीडियोस की वो टाइम पे मिल पाए। और फ्री कंटेंट और नोटिफिकेशंस के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन जरूर ज्वाइन करिए। तो do subscribe our YouTube channel as well as join our Telegram channel. चलिए बच्चे तो स्टार्ट करते हैं आज की पजल। पजल पर चलने से पहले मैं आपको बता देता हूं, ये पजल आपके SEBI Gr A 2018 के एग्जाम में पूछी गई पजल है। ठीक है, तो SEBI Gr A 2018 के एग्जाम में पूछी गई ये पजल है। और चलिए फिर देखते हैं कि पजल को किस तरीके से सोल्व करना है, और आप भी वीडियो को पॉज करके सबसे पहले पजल को बनाने की कोशिश करिएगा। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपके पास डायरेक्शन गिवन है, study the following information carefully and answer the questions given below. तो इस पजल के बाद कुछ क्वेश्चन होंगे जिनका आंसर हमें करना है। There are eight friends A, B, C, D, E, F, G and H which have birthday in different month of some year. These months are March. तो पहले इनके डेज भी लिख लेते हैं साथ के साथ। मार्च में इकतीस दिन होते हैं, फरवरी 28 या 29 डेज की होती है बच्चे, अप्रैल में 30 डेज होते हैं, मई में 31, अगस्त में 31, जून में 30 होंगे, जनवरी में 31 होंगे और जुलाई में भी 31 होंगे। They live on different floor of 8 storey building. First floor is ground floor and 8 floor is top most floor. ठीक है, तो जब भी आपको फ्लोर बेस्ड पजल दी जाती है हमेशा आपको क्या करना है बच्चे, इस तरीके से एक टेबल बना लेनी है। सबसे पहले फ्लोर लिखेंगे, उसके बाद पर्सन होगा, और यहाँ पे उन सबके बर्थडे डिफरेंट मंथ में है तो मैं ये मंथ लिख लेता हूँ यहाँ पे। इसके बाद मैं कुछ रोज बना लूंगा। ठीक है, कितने फ्लोर है, एट फ्लोर है, तो मैं एट रो बना लेता हूँ ताकि सुविधा अनुसार फिर मैं इस पजल को जल्दी जल्दी सोल्व कर पाऊँ। तो one two three four five six seven और एट फ्लोर मैंने इसको बना दिया। इस तरीके से ये एक टेबल बना ली ताकि इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करना, लिखना और सूझबूझ के साथ सोल्व करना हमारे लिए इजी रहेगा। ठीक है, तो first floor is ground floor, तो फर्स्ट से स्टार्ट करेंगे one two three four five six seven और एट, और पर्सन और मंथ अब हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले कह रहा है the one who lives on odd numbered floor above third floor has birthday in February. यानी थर्ड फ्लोर से ऊपर ओड नंबर फ्लोर पे जो रहता है उसका बर्थडे फरवरी में है। तो थर्ड से ऊपर दो ही ओड फ्लोर होंगे, सेवन और फाइव, तो या तो सेवन वाले का बर्थडे फरवरी में है या फिफ्थ वाले का बर्थडे फरवरी में है। ठीक है, next there is no floor between the one who has birthday in February and C. There is one floor between the February और सी वाले के बीच में एक फ्लोर है। ठीक है, नेक्स्ट की बात हो रही है F has birthday is in thirty days month. F का जो बर्थडे है थर्टी डेज मंथ में है, थर्टी डेज या तो अप्रैल में है बच्चे या फिर आपके जून में है। तो एफ का बर्थडे या तो अप्रैल में होगा या जून में होगा।
There is no floor between A and the one who has birthday in June, तो ए और जून बिल्कुल एडजेसेंट है, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। C has not born in June but in that month which has 30 days, जो सी है वो जून में पैदा नहीं हुआ बट उस मंथ में हुआ जिसमें 30 डेज है, और 30 डेज दो ही मंथ में है, या तो अप्रैल में है या जून में है, तो that means सी का बर्थडे किसमें है, अप्रैल में है, तो एफ का बर्थडे अप्रैल या जून में से किसी एक में था, तो सी का अप्रैल में है, तो फिर that means F का जून में होगा। C lives below from the one who has birthday is in February, जो सी है वो किससे नीचे रहता है, जिससे फरवरी में जिसका बर्थडे उससे नीचे रहता है, but not on third floor. अब देखो अगर सी और फरवरी के बीच में एक फ्लोर है बच्चे, यहाँ पे ये देखो ये इंफॉर्मेशन है हमारे पास, और अगर फरवरी को मैं फिफ्थ फ्लोर पे लेके चलता हूँ कि जिसका बर्थडे फरवरी में है वो फिफ्थ फ्लोर पे रहता है, तो सी और फरवरी के बीच में एक पर्सन आएगा और फरवरी से नीचे है सी, तो सी कहाँ पे आएगा, थर्ड फ्लोर पे, बट सी जो है वो थर्ड फ्लोर पे नहीं रहता। That means यहाँ से एक चीज क्लियर होगी कि फरवरी वाले वाला फिफ्थ फ्लोर पे नहीं रहता, that means फरवरी वाला सेवेंथ फ्लोर पे रहता है, तो that means सी फिर थर्ड फ्लोर पे नहीं, किस फ्लोर पे है, फिफ्थ फ्लोर पे है, ठीक है, क्योंकि फरवरी और सी वाले के बीच में एक, एक फ्लोर है और जो सी है वो फरवरी से नीचे रहता है, इसलिए सेवेंथ फ्लोर पे फरवरी और फिफ्थ पे सी आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे A does not live on sixth and eighth floor, A जो है वो ना तो सिक्स्थ फ्लोर पे रहता है ना ही एट्थ फ्लोर पे रहता है, अगर मैंने सर्कल में लिखा है तो that means वो वहां पे नहीं है। There is three floor between the one which has birthday is in April and August, तो अप्रैल और अगस्त वाले के बीच में थ्री फ्लोर है, तो ये अगर अप्रैल और अगस्त के बीच में थ्री फ्लोर है तो that means देखो सी का बर्थडे अप्रैल में है, तो सी यानी यहाँ पे ये अप्रैल में है भाई, ठीक है, और अप्रैल और अगस्त के बीच में थ्री फ्लोर है तो ऊपर तो थ्री फ्लोर ही बचते हैं तो आ नहीं सकता, तो नीचे आएगा वन टू थ्री, तो that means ये जो फर्स्ट फ्लोर पे रहता है उसका बर्थडे अगस्त में है। E lives just below from top floor, E जो है वो just below from top floor रहता है, that means E seventh floor पे होगा। And the one which has birthday is in March live on just below from the one which has birthday in February. March वाला फरवरी से जस्ट बिलो रहता है, तो ये फरवरी है तो यहाँ पे मार्च आ जाएगा आपका, ठीक है बच्चे। नेक्स्ट की अगर मैं बात करता हूँ, H lives immediate above from G, जो एच है वो जी से इमीडिएट अबव रहता है। There is one floor between the one which has birthday in January and March, जनवरी और मार्च वाले के बीच में एक फ्लोर है, तो जनवरी या तो यहाँ पे होगा बच्चे, जनवरी या तो आपका यहाँ पे होगा या जनवरी आपका यहाँ पे होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो कह रहा है the one which has next January and March but the one which has birthday in January does not live on fourth floor, तो जनवरी वाला फोर्थ फ्लोर पे नहीं है, तो that means जनवरी वाला फर्स्ट फ्लोर पे, एट्थ फ्लोर पे होगा।
नेक्स्ट कह रहा है B lives below from E, जो बी है वो ई से नीचे रहता है किसी भी फ्लोर पे। नेक्स्ट है the one which has birthday in July lives below the floor from F, July वाला एफ से अबव रहता है। जुलाई वाला यही बोला है कि B lives below E, the one which has birthday in July lives below है भाई, तो that means below the floor from F, तो जुलाई वाला एफ से नीचे है। A lives above the floor to that person who has birthday in June, जो ए है वो जून वाले से ऊपर रहता है, ठीक है, और ए और जून एक साथ रहते हैं, ठीक है बच्चे। अब देखो सिंपली यहाँ पे अगर यहाँ पे सी है, यहाँ पे ई है, और जो जून वाला है ए और जून जो है वो एक साथ रहते हैं, ठीक है, सिंपली ए और जून एक साथ है। तो अगर मैं ये पॉसिबिलिटी लेके चलूं कि ए यहाँ पे होगा, फोर्थ फ्लोर पे होगा ए, क्योंकि ए सिक्स्थ या एट्थ फ्लोर पे तो नहीं है, ठीक है, तो ए को यहाँ लेना पड़ेगा, और ए और जून एक साथ रहते हैं तो एक साथ है, तो यहाँ तो अप्रैल है, तो मैं that means जून वाला कहाँ होगा, थर्ड फ्लोर पे होगा, और जून वाला कौन है, एफ, तो that means F को कहाँ रहता होगा, थर्ड फ्लोर पे रहता होगा, ठीक है। अब देखो एक पॉसिबिलिटी क्या है, अब उसने कहा कि एच और जी एडजेसेंट है और एच जी से अबव है, तो that means H यहाँ पे होगा और जी यहाँ पे होगा, ठीक है। और जो एफ है वो जुलाई से ऊपर रहता है, तो एफ यहाँ पे है तो जुलाई वाला यहाँ पे आ जाएगा बच्चे, ठीक है। तो बाकी कोई भी पॉसिबिलिटी हमारे पास नहीं बची, सभी पर्सन आ चुके हैं, अकेला डी बचता है, तो डी कहाँ होगा, एट्थ फ्लोर पे होगा, टॉप फ्लोर पे होगा, और मंथ हमारे पास एक ही बचता है मई, तो मई वाला यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये पूरी पजल को हमने बहुत आराम से सोल्व कर लिया, ज्यादा मुश्किल नहीं थी, बहुत आराम से आप इसको बना सकते थे। अच्छा, एक पर्सन बचता है हमारे पास, ए ई बी बचता है, जो बी है वो ई से नीचे रहता है, तो that means B यहाँ पे आ जाएगा, तो डी तो यहीं रहेगा। ये थोड़ी सी पॉसिबिलिटी हमने गलत कर दी थी, बट ये ध्यान रखिए जो ई है वो बी से नीचे है, तो बी ई जो बी है वो ई से नीचे है, तो बी तो यहीं पे आना था, तो डी यहाँ पे बच जाएगा। तो सारे पर्सन आ चुके हैं और सारे मंथ भी कंप्लीट हो चुके हैं। चलिए बच्चे अब इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन देखते हैं कि क्वेश्चन किस टाइप के हमसे पूछे गए हैं। तो बच्चे फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि who among the following has birthday in May. तो मई में देखो किसका बर्थडे है भाई, तो मई में ए का बर्थडे है, तो that means option fourth जो होगा वो आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं बच्चे second, who among the following lives on second floor. तो सेकंड फ्लोर पे कौन रहता है, सेकंड फ्लोर पे वो रहता है कौन, एच या जिसका बर्थडे जुलाई में है, तो that means option one is the right answer. Question third देखो, which one has birthday in July. तो जुलाई में किसका बर्थडे है, एच का, तो that means option three is the right answer. Fourth देखो बच्चे, who among the following lives on top most floor. तो टॉप मोस्ट फ्लोर पे कौन रहता है, डी, तो option second is the right answer. Question number five, how many persons live between B and F. तो बी और एफ के बीच में देखो ये हमारा बी है यहाँ पे, यानी बी सिक्स फ्लोर पे रहता है और एफ थर्ड फ्लोर पे रहता है, तो बीच में दो पर्सन रहते हैं, that means option one is the right answer. Clear है भाई। चलिए तो बच्चे मैं आपको बता देता हूं कि EduTap आपको RBI grade B, NABARD grade A, NABARD grade B, SEBI grade A और ईपीएफओ के Courses प्रोवाइड करता है। इन सभी Courses की क्वेरी के लिए आप हमें दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं या hello at the rate edutap dot co dot in पे हमें मेल कर सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें EduTap को, और दिए गए नंबर पे आप eight one four six two zero seven two four one पे कॉल कर सकते हैं अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, या hello at the rate edutap dot co dot in पे हमें मेल कर सकते हैं। अगर ये पजल आपको पसंद आई तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक करिए, शेयर करिए, ताकि हम आगे आने वाले सेशंस में भी कुछ इंपॉर्टेंट पजल आपके लिए लेके आ सके। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नई पजल के साथ। तब तक आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।